तो आप सभी का फिर से स्वागत है एननोमस ब्लोग प्रोग्राम के एक्जाम्पल कोश्चन और एंसर वाले सेशन में चोदा कोश्चन हो चुके हैं पंदराहुमा कोश्चन हम लोग को यह है इस्क्रिन पर राइट अप्रोग्राम टू एक्सेब्ड टेमपरेचर इन सेंटीग्रेट और कनवर्ट इट इन्टू फार्ण हाइट ठीक है यह फॉर्मूला है तो उसके लिए हम लोग को यह प्रोग कराते हैं SQL developer में यहां पर हम लोग को celsius देना है तो celsius 97 degree celsius is equal to कितना होता है Fahrenheit कितना Fahrenheit होता है is equal to 206 206 points shape होता है Fahrenheit ठीक है जैसे कि हम हम लोग का body temperature कितना होता है 46 या 45 degree celsius होता है 114 ठीक है हम लोग का कितना होता है 35 degree celsius तो यहां पर आप देख सकते हैं 95 95 degree Fahrenheit होता है ठीक है जतना भी अब डारिंग 37 degree celsius यह नॉर्मल temperature होता है हम लोग के body का 98.6 तो इस तरीके से आप celsius डालके Fahrenheit का निकाल सकते हैं ठीक है यह रहा आप क्या result screen अगर 97 degree celsius है तो Fahrenheit कितना होगा 206.6 degree Fahrenheit ठीक है यह रहा code screen आप इसको वीडियो को stop करके code लिख ले note down कर लें फिर अपने system में run करा के देखें ठीक है ऑगे ऑगे